हेलो एवरीवन, इस चैनल पे आपको बीएड की क्लासेस, प्रैक्टिकल फाइल्स, सभी assignment and notes time to time मिलते रहेंगे। तो आपको जो भी बीएड का मटेरियल चाहिए आप चैनल की प्लेलिस्ट में चेकआउट कर सकते हो। आज मैं शेयर करने वाली वर्किंग विद कम्युनिटी की फ़ाइल जो कि कम्प्लीटली है, आपको कहीं नहीं मिलेगी इस टाइप से फाइल, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी की लेटेस्ट की है, जो कि न्यू फिफ्टीन टॉपिक्स ऐड किए हैं वहीं पर, और वो फिफ्टीन टॉपिक क्या है आप कंप्लीट वीडियो देखोगे तो आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको वर्किंग विद कम्युनिटी क्या होती है उसे एक्सप्लेन करना है। मेरे चैनल का बेनिफिट यही है, लेसन प्लान भी मैं आपको सिर्फ कॉपी पेस्ट का मटेरियल नहीं देती, चीज़ों को समझाती भी हूँ, क्योंकि वाइवा में आपसे वही पूछे जाएंगे। ठीक है, बीएड कर रहे हो, आगे जाके टीचर बनना है, तो चीज़ों को समझने की कोशिश करो। कॉपी पेस्ट भी कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डिक्टो लिख लीजिएगा, पर इसे आपको समझने की भी कोशिश करनी है कि ये लिखा है तो उसका मतलब क्या है, यानी कि आप ईजी वर्ड्स में बता पाओ। अगर कोई आपसे पूछे वर्किंग विद कम्युनिटी की फाइल कैसे बनाएं, तो पहले आपको वर्किंग विद कम्युनिटी क्या होता है उसे समझाना है। उसका मतलब है हमारे आसपास के एनवायरनमेंट में अपने समुदाय के साथ, समुदाय के लोगों के साथ वर्क करना, ठीक है, यानी कि कम्युनिटी के लिए वर्क करना। तो वो आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है कि जैसे कि गांव में आप जाते हो, एनएसएस का कैंप होता है, वहाँ जाके हम गांव के लोगों के साथ रहते हैं, उनके कल्चर को समझते हैं, या अगर हम किस चीज़ों को उनसे बेहतर जानते हैं वो हम उन्हें समझाते हैं एजुकेशन के वे में, या अगर उनकी कुछ चीज़ें उससे बेहतर है जो कल्चर हमें नहीं पता तो हम उसे सीखते हैं। तो वो सभी आपका वर्किंग विद कम्युनिटी में आ जाता है। इसके साथ साथ ही कि इतनी जनसंख्या है और उसका जो भाग है वो सामाजिक आर्थिक समस्याओं से ग्रस्त है, तो उनकी समस्याओं को किस टाइप से हम दूर कर सकते हैं, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। अपनी एजुकेशन के सिस्टम से भी मैं ये बोल सकती हूँ, तो उसमें जितना आप लिख सकते हो वो आपको लिखना है कि ग्रामीण लोगों में क्या-क्या समस्या है, जैसे हो गई कि रोज़गार की समस्या, बेरोज़गारी जो आजकल चलती है, है ना, कमी है पैसों की, रूढ़िवादिता यानी कि पुरानी सोच में ही है कि जो चीज़ें पहले से चली आ रही थी वो सेम चली आ रही हैं। आज भी आपको बहुत जगह मिलेंगी, जैसे कि आप उसमें भी देखते हो जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी की बुक में बीएड सेकेंड ईयर में, तो उसमें क्या होता है, लड़कियों को आज भी पढ़ाने की इजाज़त नहीं है बहुत जगह, है ना, तो वो चीज़ें आपकी वर्किंग विद कम्युनिटी में आ जाती हैं। बीएड की सभी सब्जेक्ट की क्लासेस मैंने शेयर किए, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने शेयर किए हैं, क्वेश्चन पेपर मैंने शेयर कर रखे हैं। सिर्फ एक बार क्लासेस को देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट चेकआउट कर लो, हर एक सब्जेक्ट की अलग-अलग क्लास मिल जाएंगी और आपको सभी डिटेल मिल जाएगी। और आपके लिए इस चैनल से बेस्ट इस तरीके से कोई नहीं होगा कि जो आपको समझाता हो। यूट्यूब पे आपको लेसन प्लान मिल जाएंगे जिनके पे मिलियन व्यूज़ हैं, बट कोई आपको वो लेसन प्लान बताना नहीं बत-, सिखाएगा, क्योंकि वो आपको सिर्फ कॉपी पेस्ट का मटेरियल देंगे, उस चीज़ को समझाने की कोशिश नहीं करेंगे। और जो अब ऐसे स्टूडेंट बनाते हैं अपनी फाइल्स को, उन्हें वाइवा में बहुत प्रॉब्लम होती है और लाइफ टाइम होती है, क्योंकि आपको वर्क तो एज अ टीचर ही करना है, आपको आगे जाकर उन चीज़ों को किसी को समझाना है। तो इसलिए कोशिश कीजिए कि उन चीज़ों को समझो भी। कॉपी पेस्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके पास इतना टाइम भी नहीं होगा कि आप फाइल को माइंड से बनाओगे, है ना, पर उन चीज़ों को समझने की कोशिश करो। अब यहाँ पे हम लिखेंगे कि समुदाय का अर्थ क्या होता है, यानी कि वर्किंग विद कम्युनिटी तो हमने लिख दिया, बट कम्युनिटी का मतलब क्या है, वर्किंग विद कम्युनिटी तो हम समझ गए, तो हम यहाँ पे कम्युनिटी को अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन करेंगे। आपकी इंग्लिश की फाइल है तो आप इंग्लिश का मटेरियल नेट से ले लीजिए, गूगल पे आपको सभी मिल जाएगा, ठीक है। और सिर्फ ये डिस्कस ध्यान रखना है कि पॉइंट आउट्स क्या क्या हैं। पहले वर्किंग विद कम्युनिटी को एक्सप्लेन करा, then community को समझेंगे। तो ये हेडिंग डाल लीजिएगा अगर इंग्लिश में भी आपको फाइल बनानी है तो, अदरवाइज़ आपको कुछ मेरी फाइल सेकंड पेपर या फर्स्ट पेपर जो भी चीज़ें हैं वो इंग्लिश में भी मिल जाएंगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हिंदी में ही मटेरियल अवेलेबल है, बट येस हिंदी में ज़्यादा अवेलेबल है, इंग्लिश में उतना नहीं है। तो वो आप चेकआउट कर सकते हो चैनल पे प्लेलिस्ट, या आप सर्च कर सकते हो जो टॉपिक आपको या जो भी फाइल आपको चाहिए वो फाइल प्लस एंड में आपको मेंशन कर देना मेरे चैनल का नाम, ठीक है। तो आपके सामने उसकी रिलेटेड जितनी भी मेरी वीडियोस क्लासेस होंगी वो आपको मिल जाएंगी। सो ये सभी फाइल्स स्पेशली मैंने आप सबके लिए बनाई हैं, क्योंकि 2020 में जो लेटेस्ट टॉपिक हैं उसके लिए मैंने यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस में देखा कि उन्होंने क्या-क्या टॉपिक स्टूडेंट को दिए हैं 2020 में, एंड then उसके अकॉर्डिंग ये फाइल्स मैंने बनाई हैं। और 2020 की फाइल के अकॉर्डिंग ना यूट्यूब पे कोई फाइल आपको मिलेगी नहीं वर्किंग विद कम्युनिटी की ऐसी जिसमें लेटेस्ट टॉपिक मेंशन होंगे। लोग पहले से पुरानी फाइलों को सेम टू सेम डिस्कस करते चले आ रहे हैं, सेम टू सेम को कॉपी पेस्ट करते आ रहे हैं यूट्यूब पर भी। बट 2020 में लेटेस्ट में जो चेंज हुआ, जो न्यू एक्टिविटी दी गई, जैसे ये थी अनाथालय भ्रमण की, ये न्यू एक्टिविटी है, इस पर आपको यूट्यूब पे कहीं वीडियो नहीं मिलेगी, आप चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। तो वो मेरे चैनल पे लेटेस्ट में ही आपको मिलेगी, जो भी न्यू एक्टिविटीज़ ऐड होंगी फाइल में भी वो सभी मिलेंगी। तो अनाथालय भ्रमण का मतलब था, इसमें आपको अपने व्यूज़ लिखने हैं कि आप अनाथालय गए, क्यों गए, आपने क्या सीखा, क्या आपके उद्देश्य थे उसके लिए। तो अब यहाँ पे मैं उद्देश्य हेडिंग डाल दूंगी, then मैं लिख दूंगी कि क्या उद्देश्य थे। तो मेरे, अगर मैं एज अ स्टूडेंट वर्क करती हूँ तो उसमें अपने व्यूज़ ही मुझे लिखने हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा जैसे कि सभी बच्चों से बिना भेदभाव के मिलना था, है ना। तो अनाथालय गए तो सभी बच्चों से बिना भेदभाव के मिलना था, ऐसा नहीं कि कोई कहीं से है, कोई किस कम्युनिटी से है, तो बिना कुछ नहीं। उनकी समस्याओं को जानना था, उनकी, उन्हें एजुकेशन के लिए अगर उनकी एजुकेशन सही से नहीं कराई जा रही है तो उसके लिए मुझे उन्हें मोटिवेट करना था, उनके अपर लेवल के जो भी हेड हैं उन्हें समझाना था। तो ये मेरे अपने अनुभव थे, ठीक है, सॉरी अपने उद्देश्य थे। अब यहाँ पे अपना अनुभव कि मैंने क्या सीखा वहाँ जाके, तो मैं यहाँ पे देखूँगी कि सभी, लिखूँगी कि सभी बच्चों को देखकर मेरे जीवन की हकीकत का अंदाज़ा हुआ। ये आपको अपने कॉमन वर्ड्स में लिखना है, बट ये कोशिश कीजिएगा कि जो आप लिख रहे हो ना उसके पीछे मीनिंग होना चाहिए, मीनिंगलेस थिंग्स आपको नहीं लिखनी है, मीनिंग होना चाहिए। सेकंड है रक्तदान शिविर, ठीक है, ये तो आपको फिर भी मिल जाएगा अदर वीडियोस में यूट्यूब की, क्योंकि ये पहले से चला आ रहा है। तो ब्लड डोनेशन कैंप क्या था, कैसे है, ये आपको यहाँ पे लिखना है कि कैंप लगा था, कॉलेज में लगा था, यहाँ लगा था, उसमें ये एक्टिविटी हुई थी, ये उसका उद्देश्य था। क्लियर? Then यहाँ पे रक्तदान के बारे में मैं लिख दूंगी। आप वीडियो को पॉज कर करके देख के मेंशन कर सकते हो, चीज़ों को लिख सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी किसी भी क्लास को बनाने में या किसी भी फाइल को बनाने में। बट मेरा मोटो यही है कि मैं आपको समझाऊँ भी। मैंने लेसन प्लान बहुत अच्छे से समझा रखे हैं, ऐसा मुझे लगता है एक कॉमन सब्जेक्ट पे भी, क्योंकि अगर जिस भी क्लास के स्टूडेंट ने उसे अच्छे से देखा है ना तो उन्हें वो चीज़ें समझ आई हैं। क्योंकि लेसन प्लान तो यूट्यूब पे हर एक सब्जेक्ट के हज़ारों लेसन प्लान आपको मिल जाएंगे, बट मेरी क्लास के अलावा किसी ने यूट्यूब पे लेसन प्लान को एग्जैक्टली समझा नहीं रखा कि हमने ऐसा किया है तो उसका मतलब क्या है। प्रस्तावना कौशल को सम लिख तो सबने रखा है, हर एक सब्जेक्ट के कॉपी पेस्ट का मटेरियल तो सबने दे रखा है, बट उसको समझा नहीं रखा, ठीक है। तो वो आपको सिर्फ मेरे चैनल पे मिलेगा समझने के लिए भी, कॉपी पेस्ट भी और समझना भी।
एक्टिविटी थर्ड है स्वच्छ भारत अभियान, तो नरेंद्र मोदी जी ने चलाया था, तो उसके लिए हम लिख देंगे सब कुछ। अपने थॉट्स लिखने, या आप कह सकते हो ना छोटे वर्ड्स में ऐसे लिखना है आपको, बट वर्ड्स आपके होने चाहिए। लिखने का तरीका ये होना चाहिए कि मैंने उस चीज़ में ये किया, ये लिखना है। तो इंटरेस्टिंग है बीएड, रियलिटी में इंटरेस्ट है। जो फाइल्स आपको बोझ लगती है ना, वो बोझ नहीं है, उन्हें एक बार समझने की कोशिश कीजिएगा। और लेसन प्लान तो एज अ टीचर वर्क करोगे तो पूरी लाइफ टाइम आपको काम आने वाले हैं, पूरी लाइफ आपको सीखना पड़ेगा। तो अगर बीएड में सीख लिया तो सीख लिया, अदरवाइज सिर्फ कॉपी पेस्ट करते रह जाना, हमेशा वो चीज़ नहीं मिलेगी। मुझे भी मेरे टाइम पे मेरे टीचर ने कोई फाइल नहीं समझाई थी, और सेम आपके साथ भी हो रहा होगा कि बीएड में कौन आपको समझाएगा यार, आप खुद टीचर बनने वाले हो। बट आपको क्या करना है, थोड़ा माइंड लगाइए, चीज़ों को सीखिए। कॉपी पेस्ट तो तब भी कर रहे हो, अब मेरी वीडियो इसे आप कॉपी पेस्ट तो कर ही रहोगे, साथ के साथ वीडियो को देखोगे ही, वीडियो को लगातार देखोगे, बिना आवाज़ के देखोगे तो भी बारह मिनट लगने हैं, आवाज़ के साथ देखोगे तो भी बारह मिनट लगने हैं। तो क्यों ना उस चीज़ में मैं बारह मिनट आपको कुछ समझाने की भी कोशिश करूँ। I don't know कि आपको कैसी लग रही हूँ बोलते हुए, आपको कुछ समझ आ रहा है या नहीं आ रहा, या आप इंटरेस्टेड भी हो या नहीं हो, बट मुझे अपना सेटिस्फैक्शन चाहिए। मुझे चाहिए कि मैंने बारह मिनट लिए स्टूडेंट के, तो मैंने सिर्फ कॉपी पेस्ट का मटेरियल ना दे के अपनी तरफ से कोशिश की है कि मैं उन्हें कुछ चीज़ सिखा भी पाऊँ। मेरा यही है, बीएड में पास हो जाओगे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्लास ले लो, अब एंड में भी दो महीने क्लास ले लो ना बीएड की, लास्ट के दो महीने में भी ले लो तो भी पास हो जाओगे, यूट्यूब से भी ले लोगे, पूरी साल आपने कुछ पढ़ाई नहीं करी तो भी पास हो जाओगे। बट जो ये फाइल्स बनाना है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। लेक्चरार के लिए वर्क करोगे तो तो आपको आनी आनी चाहिए अगर बीएड के टीचर बनोगे तो, but student sorry lower classes को भी पढ़ाओगे ना तो भी आपके लिए वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेसन प्लान आजकल हर एक चीज़ में बनाने हैं, आपको पता होनी चाहिए। जब आप एज अ टीचर वर्क करोगे ना, चाहे आप प्राइमरी में वर्क करते हो या गवर्नमेंट में वर्क करते हो, तो आपको बहुत अच्छे तरीके से बनाने आने चाहिए। और इन फ्यूचर तो और ज़्यादा इंप्रूवमेंट होने वाली है, तो आपको हर एक चीज़ को ना बहुत प्रॉपर तरीके से समझना है। तो लेसन प्लान, यूनिट प्लान, जो भी ये बीएड की चीज़ें हैं, फाइल मेंशन है, लिखने का तरीका, हर एक चीज़ आपको आनी चाहिए अच्छे से, वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब इसमें जैसे फोर एक्टिविटी थी हमारी डेंटल चेकअप की, तो वो क्या-क्या है, डेंटल चेकअप पे क्या-क्या ज़रूरी होता है, क्या-क्या प्रोसेस है, वो आपको लिखनी है। देखो एनएसएस की फाइल भी होती है ग्रेजुएशन में, अगर आपने एनएसएस का कैंप किया है तो ये एक्टिविटीज़ उसमें भी कराई जाती हैं आपको। तो उसमें आप क्या सीखते हो जब आप एनएसएस की फाइल बनाते हो, आपको पूरा दिन का पूछा जाता है उस फाइल में कि आपने क्या-क्या किया, तो वो सेम डिक्टो आपको यहाँ पर लिखना है। अगर आपने नहीं भी किया है तो कोई दिक्कत नहीं है। मेरा कहने का मतलब है आपको कोई भी एक्टिविटी दी हो आपके टीचर ने, जो मैंने इसमें नहीं भी लिखी ना, वो भी एक्टिविटी मान लीजिए आपकी फाइल में टीचर ने ऐड कर दी है कि आपको ये एक्टिविटी लिखनी है। फॉर एग्जाम्पल कि कोई लिख दीजिए कि जोकर का शो था, ठीक है, कि आप कहीं शो देखने गए हो, ओके, जोकर का, तो उसके लिए अब वो एक्टिविटी तो हो गई, अब आपको उसमें क्या लिखना है, तो मैं कहूँगी उसमें आपको अपनी जो थॉट है वो लिखनी है कि आप वहाँ गए, आपने उससे क्या सीखा, आपको उससे क्या सीखने के लिए मिला, वहाँ जाने के लिए आपने क्या-क्या प्रिपरेशन की और वहाँ से आने के बाद आपका अनुभव कैसा रहा।
क्लियर? अपने वर्ड्स में लिख दीजिए, बस ये चीज़ तो होनी चाहिए। एक्टिविटी टीचर ने कुछ भी दी हो, लिखने का तरीका आपको पता होना चाहिए, बस वो सेंस होनी चाहिए उसमें और आपके थॉट होने चाहिए, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं चाहिए इस फाइल को बनाने के लिए। क्लियर हुआ? तो ये आपका फिफ्थ पॉइंट था जो था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान। तो यहाँ पे I hope आपको क्लियरली समझ आ गया है। देखिए मैंने कोशिश की है कि मैं क्लास को काफ़ी स्लो मोशन में करूँ जिससे कि आप लोग इजीली वीडियो बना पाओ। बहुत बार ऐसा होता है ना, बहुत वीडियोस आपने देखी होंगी कि एक सेकंड में पेज चेंज हो जाता है तो स्टूडेंट वीडियो नहीं बना पाते, लाइक वो लिख नहीं पाते हैं। तो ऐसा नहीं है, मैं कोशिश करूँगी पीडीएफ भी प्रोवाइड कराने की, और कुछ जो फाइल्स हैं आप देखोगे जनरल डायरी, जैसे मैंने पूरी जनरल डायरी शेयर की है, पचपन मिनट की वीडियो है वो, ठीक है, पचपन मिनट की क्लास ली थी मैंने, आप सोच सकते हो, और उसमें आधा टाइम मैंने आप सबको समझाया भी है। तो उसके लिए आपको क्लासेस को चेकआउट ही करना है, टाइम देना है थोड़ा सा, और एक बार में आपको कंप्लीट क्लास मिल जाएगी चैनल पर हर एक सब्जेक्ट की। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने शेयर किए हैं, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर मैंने शेयर कर रखे हैं। प्लेलिस्ट आपको चेकआउट करनी है, जिस भी सब्जेक्ट की क्लास आपको चाहिए उसके लिए आप प्लेलिस्ट चेकआउट कर लीजिएगा। सो वीडियो आपको अच्छी लगी हो, थोड़ा सा भी समझ आया हो, कुछ सीखने को मिला हो नया जो शायद आपको कहीं और नहीं मिला, तो आप चैनल को सपोर्ट कर सकते हो सब्सक्राइब लाइक करके, एंड वीडियोस को शेयर भी कर सकते हो अपने सभी फ्रेंड्स या क्लासमेट्स के साथ। बीएड के रिलेटेड कोई भी ऐसा डाउट है, कोई भी ऐसा मटेरियल है जो आपको मेरे चैनल पे नहीं मिल रहा है, तो आप कमेंट भी कर दीजिए, आपको कमेंट का भी रिप्लाई मिल जाएगा। सभी अवेलेबल है वैसे तो, सिर्फ आपको प्लेलिस्ट चेकआउट करनी है, बट फिर भी आप कमेंट करके ज़रूर शेयर कर सकते हो।